दोस्तों, आज मैं आपको सिखाऊंगा inch tape से नाप कैसे पता करें। ये देखिए मेरे पास दो inch tape लगे हैं। आज मैं आपको बारीकी से समझाऊंगा कि एक इंच में कितने सेंटीमीटर होते हैं, एक फुट में कितने इंच होते हैं और कितने सेंटीमीटर होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए, ये एक इंच है, एक इंच में ढाई सेंटीमीटर होता है। ये एक इंच है, यहाँ पर ऊपर भी एक लिखा है, एक के नीचे देखिए ये पूरा ढाई है, ये दो सेंटीमीटर हो गया, इधर वन हो गया, इधर टू और इधर हाफ, यानी कि एक इंच में ढाई सेंटीमीटर। अब बारी आती है mm की, तो एक सेंटीमीटर में कितने mm होते हैं? टेन एम एम, दस एम एम होता है एक सेंटीमीटर। ये जो यहाँ से लेके जो टू और थ्री के एक सेंटीमीटर है, इस बीच में दस एम एम होता है। अब बारी आती है सूत की, तो ये इधर दिख नहीं रहा है, इधर दिखाता हूँ, एक से लेके दो तक ये एक इंच है। एक इंच में आठ सूत होता है। सूत बोलते हैं इसको, जो छोटी बिंदी है, लाइन है, छोटी लाइन, इसको गिनती कीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो ये देखिए एक इंच में आठ सूत हो गया और एक सेंटीमीटर में दस एम एम हो गया और एक इंच में ढाई सेंटीमीटर हो गया। अब आ जाइए फुट में, एक फुट में होता है बारह इंच, ये है बारह इंच और सेंटीमीटर हो गया थर्टी वन। एक फुट में थर्टी वन सेंटीमीटर होता है। अब आ जाइए गज, एक गज में होता है तीन फुट यानी कि छत्तीस इंच। तो चलिए हमारा छत्तीस इंच, ये आ गया हमारा छत्तीस इंच यानी कि थर्टी सिक्स, और थर्टी सिक्स इंच का होता है एक गज, और एक गज में होते हैं नाइन्टी टू सेंटीमीटर, और एक गज में होते हैं तीन फुट यानी कि बारह तीन छत्तीस। ठीक है भाई, आगे चलिए। अभी हमारा होता है मीटर, मीटर होता है हमारा सौ सेंटीमीटर का। तो ये देखिए हमारा थर्टी नाइन हाफ हमारा एक मीटर होता है, थर्टी नाइन हाफ एक मीटर हो गया, सौ सेंटीमीटर हो गया। तो चलिए अभी मैं आपको बताऊंगा भारतीय भूमि नापने के आंकड़े।